पश्चिम बंगाल के संदेश खाले घटनाओं को लेकर सोमवार को हिंदू स्वाभिमान सुरक्षा मंच ने टीमसी के नेताओं के खिलाफ राष्ट्रपती के नाम कलेक्टर को ग्यापन सौपा और सक्त कारेवाई की मांग की है संदेश खाली में दले तो आदिवासी मैलाओं के साथ हुए अत्याशार के विरोध में सोमवार को हिंदू स्वाभिमान सुरक्षा मंच ने राष्ट्रपती के नाम कलेक्टर को ग्यापन दे कर पश्चिम मंगाल की सरकार पर कारवाई करने की मांग की सिंख्रो कारकरताओं ने नारिवाजी करती हुए टीमसी नीता के खिलाब जम कर नारिवाजी की इस जोरान कारकरताओं ने नारिवाजी करती हुए कहा के किन सरकार पश्चिम मंगाल की सरकार को तदकाल भंग करे मंता बिनर्जी सरकार के मंतरी के सरक्षण में मंता बिनर्जी के सरक्षण में जिस प्रकार बहन बेटियों का इज्जत लूटा जा रहा है इस घटना से आहत हो करके हम खाली संदेश देने एक आये हुएं संदेश खाली पर एक खाली संदेश हमारा यह है कि इस हिंदूों की खून की 85 ममताब इनर्जी सरकार को भारत के महा महिम राष्ट पती जी बरखास्त करें और भारत के माननी परधान मंत्री इसकी अनुसंसा करें बिलकुल न घबडाएं सव कोरोण हिंदू उनके साथ है हमने एक मीम देखा था ममताब इनर्जी का जिसमें उसके दो बड़े द है और एक फायार भी दर्ज नहीं होता अब वह मीम उनका वास्त्विक चित्र और चरित्र को प्रस्तुत कर रहा है बिलकुल न घबडाएं आप बिलकुल निश्चिंत हो करके सव करोण हिंदू का समर्थन आपके साथ है आपका नारा है अब की बार 400 पार हम कहते हैं आप और राश्च्पती सासन लगाई है और इस विधर्मी सरकार को उखाड करके पश्चिं मंगाल से बाहर बंगला देश और म्यामार में फेक दी दिये 400 पार 400 बार होगा बंगाल के संदेश खाली में महलाओं के उपर हो रहे अत्याचार के सम्मन्द में हिंदू समदाय के दोरा और यहां के स्थानिय नांग्रिकों के दोरा एक ज्यापन दिया गया है जिसमें मांग की गई है कि जो बश्चिं मंगाल के नेता हैं उनके उपर अंसुचि जाती जन्जाती अधनियम के तहर्त मुकद्बा दायर किया जाए एक राश्ची इस्तर का जहां चायोग बनाया जाए और वहां के लोगों के जो संसादन है उनकी सुरक्षा की जाए माननी कलेक्टर महोदय को एक ग्यापन दिया है इस ग्यापन देने के उपरां यह ग्यापन माननी महा महिम राश्च्पती महोदया तक जाएगा और हम संग मांग करते हैं कि हमारे देश में इस तरीके की सरकार को बरखास्त करते हुए इस तरीके की बेमनस्ता पूर कारवाही जो शाह जहां सेख द्वारा हमारे भारत जैसे देश में उन्होंने की है इस सब की हम घोर निंदा करते हैं हमारे 135 करोड भारत वाशी इस सब की निंदा करते हैं यह अत्याचार यह दुराचार अब नहीं सहा जाएगा इसी भावना के साथ हिंदू स्वाविमान मंच ने यहाँ पर एक ज्यापन दिया है आप देख रहे है दखल्यूर